हाय एवरीवन, आज हम अरे Playlist का क्वेश्चन नंबर 24 करेंगे। Leetcode number 835, medium level का क्वेश्चन है। क्वेश्चन का नाम है इमेज ओवरलैप। यार ये क्वेश्चन के बनाने के ना दो तीन तरीके हैं, but to be honest question का डिस्क्रिप्शन बहुत गंदा दिया हुआ है, ठीक है। It could have been a bit better, थोड़ा सा और इलेबोरेट करते ना एग्जाम्पल देकर और अच्छे से, तो और अच्छा एक्सप्लेनेशन हो सकता था। अभी क्वेश्चन पढ़ने पे समझ में नहीं आता अच्छे से, ठीक है। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है लेकिन, और it has been asked by Google, ठीक है। Google ने पूछा इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन अच्छा है यार, ठीक है, बट इसको ना इजी बना सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं है ये, थोड़ा सा ना विजुअलाइजेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखते हैं, इनपुट दे रखा है ये, इसका आउटपुट 3 है। तो इनपुट में क्या है कि आपको दो इमेजेस दे रखे हैं, ठीक है, बाइनरी इमेजेस है जिसमें ज़ीरो वन ज़ीरो वन भरा हुआ है, ठीक है। तो ये बंदा क्या बोल रहा है ना कि आप जो हो, आप अपने इमेज को उठाओ और आप इसको ओवरलैप करो, ठीक है। मान लो ऐसे ओवरलैप किया, ठीक है, तो उस, उस इंडिसेस जिसमें दोनों में 1 है, मतलब ए में भी 1 है और बी में भी 1 है, उसको काउंट कर लो, ठीक है। तो ये पहला ओवरलैप हो गया। मान लो आपने ओवरलैप ऐसा किया, ठीक है, इसमें वो वो इंडिसेस काउंट कर लो जिसमें दोनों इंडिसेस, दोनों मैट्रिसेस में 1 हो। फिर आपने मान लेते हैं ऐसा ओवरलैप किया, ठीक है, आपका मन, आप कैसे भी ओवरलैप करो, ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, ठीक है, ऐसे करो, it's totally up to you. हाँ, बाहर नहीं जाना चाहिए वरना ओवरलैप रहेगा ही नहीं। ओवरलैप कुछ तो होना चाहिए। ये भी ओवरलैप चलेगा, देखो बस एक डब्बा ओवरलैप कर रहा है, ये भी ओवरलैप चलेगा, एक डब्बा ओवरलैप कर रहा है, एनी ओवरलैप विल वर्क, ठीक है। बस पॉइंट ये है कि जितने भी ओवरलैप्स है सब करके दिखाओ, और, और सब में काउंट पता है किसको करो, उन इंडिसेस को काउंट करो जिसमें, अ, ए में भी 1 हो और बी में भी 1 हो, मतलब हर वो इंडिसेस चाहिए मुझे, ठीक है। ये ए है, ये बी है, ठीक है। हर वो इंडिसेस चाहिए जिसमें ए का भी 1 हो, ठीक है, और बी का भी 1 हो, और काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा ये कंडीशन जिस, जिस ओवरलैप में आपको मिला, ठीक है, वो आपको रिटर्न करना है, ठीक है, maximum count of overlapping 1, ठीक है। तो देखो अभी इसमें तो बहुत सारे ओवरलैप्स पॉसिबल हैं, ठीक है, तो इसका लेकिन सबसे ऑप्टिमल ओवरलैप पता है कौन सा है, ये वाला। देखो इसको ओवरलैप किया ऐसे करके, है ना, ऐसे ओवरलैप किया, ठीक है। तो देखो ओवरलैपिंग वाले रीजन को ना मैं कलर कर देता हूँ थोड़ा सा ग्रीन कलर से, ये इनका ओवरलैपिंग रीजन है, ठीक है, इसमें देखो, इसमें ध्यान दो कि ये वाले, ये वाले डब्बे को देखो, इसमें देख रहे हो दोनों में वन है, ए में भी वन है रेड वाला और बी में भी वन है वाइट वाला। तो काउंट ऑफ वन हम यहाँ ऐड करते चलते हैं। एक ऐसा डब्बा मिल गया जिसमें दोनों में वन है, चलो ठीक है। एक और ऐसा डब्बा मिल गया, देखो ये वाला जिसमें दोनों में वन है, चलो एक और डब्बा मिल गया। और एक और ऐसा डब्बा मिल गया जिसमें दोनों में वन है, तो टोटल थ्री है ऐसे, ठीक है। और, और भी म-, जितने ओवरलैप्स आपको करने हैं आप करो, आपको थ्री से ज़्यादा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं कोई और ओवरलैप ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आप ले लो ये वाला ओवरलैप ले लो, ठीक है, ये ओवरलैप ले लेते हैं। चलो ठीक है, ओवरलैप तो कर लिया, अब देखते हैं कितना अच्छा होता है ये हमारे लिए, ठीक है। इसमें देखते हैं क्या क्या ओवरलैप किया है। ये डब्बा ओवरलैप किया है, ये डब्बा ओवरलैप किया है, ये डब्बा, ये डब्बा, ये डब्बा, ये डब्बा, ठीक है। बाकी तो बाहर है, उनको हटा दो। ओवरलैप ये हुआ है। यहाँ तो देखो भाई, पहले वाले मैट्रिक्स में वन है, दूसरे वाले मैट्रिक्स में ज़ीरो है, तो इसको तो काउंट नहीं कर सकते। इसमें देखो, इसमें दोनों में मैट्रिक्स, दोनों में वन है, है ना, तो काउंट मेरा एक तो एक डब्बा मिल गया जिसमें दोनों में वन है। इसमें ये थर्ड वाले में, यानी कि ये करेक्ट है, ये थर्ड वाले में एक ज़ीरो है, एक वन है, ये गलत हो गया। इसमें तो दोनों में ज़ीरो है, छोड़ ही दो। इसमें एक में एक है, एक में ज़ीरो है, छोड़ दो। इसमें एक में एक है, एक में ज़ीरो, इसको भी छोड़ दो। सिर्फ वन ही मिला मुझे, है ना, सिर्फ मुझे वन मिला। तो बेस्ट ओवरलैप जो था मेरा वो वाला था जो हमने लास्ट टाइम किया था और जिसका आंसर मुझे थ्री मिला था, ठीक है। तो यार देखो, समझ में तो आ जाता है क्वेश्चन, बट वही दिमाग ख़राब होता है कि इसको इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा, ठीक है, इसको इम्प्लीमेंट आखिर कैसे किया जाए। तो यार देखो, इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए ना एक छोटा एग्जाम्पल लेंगे ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। बड़े एग्जाम्पल में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो एक छोटा एग्जाम्पल लेके समझते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैंने ये एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। इसमें क्वेश्चन में दे रखा है कि आपका जो मैट्रिक्स है वो एन क्रॉस एन का होगा, ठीक है। यहाँ पर एन मेरा टू है, है ना, एन मेरा यहाँ पर टू है, चलो ठीक है। अब देखो, जब मैं ओवरलैप करूँगा, ठीक है, तो ऑब्वियस है एक को फिक्स रखूँगा। जैसे मान लेते हैं मैं इसको फिक्स रखता हूँ, ठीक है, वाइट वाले को फिक्स रखेंगे और रेड वाले को मूव करेंगे ऊपर नीचे, है ना, left right up and down, ठीक है। तो देखो एक चीज़ ध्यान दो, ठीक है, देखो ओवरलैप करना स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, देखो ध्यान देना। अभी जब ये रेड को मैंने ओवरलैप किया, ठीक है, जब रेड को मैंने अभी ओवरलैप किया तो ध्यान दो यहाँ पर अभी दोनों का इंडेक्सेस सेम है, ठीक है। वाइट वाले का ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, बी का ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है, वाइट वाले का ज़ीरो कॉमा वन, बी का ज़ीरो कॉमा वन है, है ना। यहाँ पर मैं अगर लिख दूँ यहाँ पर लिख ही देता हूँ, ठीक है, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है। अब ओवरलैप करते हैं। अभी जब पहला वाला ये जो ओवरलैप किया इसमें देख लो दोनों का zero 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 one one zero one one एक ही है, है ना। अब देखो, अब हम ना ऑफ मतलब रो को घसकाएंगे और कॉलम को घसकाएंगे, मतलब पहले रो को घसकाते हैं, ठीक है। रेड वाले को घसका रहे हैं, मान लो नीचे घसकाया रेड वाले को, ठीक है, रेड वाले को नीचे घसकाया, तो देख रहे हो रेड वाला का जो ऑफसेट है ये माइनस वन तक आ गया। मान लेते ये नंबर लाइन था मेरा, ठीक है, तो ये माइनस वन तक पहुंच गया, ठीक है। और ये अब इसको तो फर्दर हम नहीं कर सकते मूव, है ना, एक सेकेंड, ठीक है। इस ये पहले यहाँ था, फिर इसको नीचे ले गए, तो रो, रो में हमने एक इसको नीचे घसका दिया, ठीक है, मतलब माइनस वन करके एक नीचे घसका दिया, लेकिन और नीचे तो घसका नहीं सकते क्योंकि बाहर आ जाएगा, एक ऑफसेट मतलब ऑफसेट नल नहीं रख सकते, बाहर नहीं निकाल सकते। तो रो में जब घसकाना हुआ तो नीचे घसका सकते हैं और नीचे नहीं घसका सकते। और रो में कहाँ घसका सकते हैं, ऊपर घसका सकते हैं, ठीक है। तो रो का ऑफसेट ऊपर जब घसाया तो ऊपर प्लस वन कर दिया, मतलब प्लस वन ऊपर ले गए, ऊपर घसका दिया और यहाँ नीचे घसका दिया, ठीक है। तो आप एक चीज़ ध्यान दो, मतलब रो का जो ऑफसेट होगा, ऑफसेट बोल रहा हूँ मैं घसकाने को, है ना, रो का ऑफसेट क्या क्या होगा, एक तो भाई कोई भी हमने शिफ्टिंग नहीं करी, मतलब ज़ीरो, ठीक है, और एक माइनस वन शिफ्टिंग करी नीचे के तरफ, और एक प्लस वन शिफ्टिंग करी ऊपर की तरफ। चलो ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा कि माइनस वन ज़ीरो वन इतना शिफ्टिंग हो सकता है। चलो ठीक है, चलो एक काम करते हैं, माइनस वन जो शिफ्ट करा था ना रो को, वहाँ पर आ जाते हैं। चलो माइनस वन यहाँ शिफ्ट करा, उसके बाद इस माइनस वन वाले रो शिफ्ट में कॉलम में भी तो शिफ्ट कर सकते हैं, इधर या फिर इधर, समझ रहे हो। और मान लेते हैं रो ऑफसेट ज़ीरो था, मतलब इस पोजीशन पे था, तो अभी भी तो कॉलम में शिफ्ट कर सकते हैं, एक इधर और एक इधर। सिमिलरली रो ऑफसेट जब वन था तो तब अभी भी कॉलम में शिफ्ट कर सकते हैं, एक इधर और एक इधर, है ना। तो इसका मतलब समझे, मतलब हर एक रो ऑफसेट के लिए, ये मान लो एक रो ऑफसेट है, इसके लिए तीन कॉलम ऑफसेट हो सकते हैं, है ना। कॉलम ऑफसेट, कॉलम ऑफसेट भी वही है, तीन ही हो सकते हैं, minus one zero one. Similarly इसके लिए भी वही होगा, है ना, माइनस वन ज़ीरो वन, मतलब हर एक रो ऑफसेट के बाद फिर कॉलम ऑफसेट कर लो, मतलब है ना, माइनस वन ज़ीरो वन, वही ना मैं कर रहा हूँ, मैं फिर से डायग्राम में दिखा रहा हूँ। देखो अभी ज़ीरो ऑफसेट है, ठीक है, ज़ीरो ऑफसेट में कॉलम का माइनस वन ऑफसेट करो, ठीक है, ज़ीरो ऑफसेट करो तब तो यही रह जाएगा, और वन ऑफसेट करो, ये हो गया, तीनों कॉन्फ़िगरेशन आ गया। चलो पहला ये मान लेते हैं रो ऑफसेट माइनस वन है, माइनस वन बोले तो यहाँ पर रो ऑफसेट माइनस वन है, इस, इस रो ऑफसेट में तीन कॉलम ऑफसेट्स हो, हो सकते हैं, एक इधर, एक इधर, है ना, फिर एक, एक ज़ीरो ऑफसेट, मतलब कहीं नहीं है, ठीक है। और फिर रो ऑफसेट मान लेते हैं वन है, इसमें भी तीन कॉलम ऑफसेट कर सकते हैं। ज़ीरो कॉलम ऑफसेट क्या हो जाएगा, ये इधर का इधर ही रहेगा, माइनस वन कॉलम ऑफसेट इधर का ये इधर आ जाएगा, प्लस वन कॉलम ऑफसेट ये इधर आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक रो ऑफसेट के लिए तीन तीन कॉलम ऑफसेट है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया आपको। वही ना कॉलम ऑफसेट मतलब ऑफसेट मतलब खिसकाना, मतलब मैं खिसका रहा हूँ, खिसकाना ही तो है, है ना, बस आपको अपने अरे को खिसकाना है। और उसके बाद जब खिसक गया, मान लेते हैं, मान लेते हैं आपने इसको, मान लेते हैं आपने इसको खिसका लिया, चलो मान लो खिसका के मान लेते हैं इस पोजीशन पे आ गए, ठीक है। फिर अब वैल्यू चेक कर लो, वन है, वन है, टू है, सॉरी ज़ीरो है, ये भी वन है, ये ज़ीरो था, वन था। जो ओवरलैपिंग है उसकी वैल्यू निकाल लो, कितने में दोनों की वैल्यू वन है। आपको वो तो निकालना आसान है कितने में दोनों की वैल्यू वन है, मेन है कि आपको इंडेक्स, इंडेक्सेस निकालने हैं कि कौन कौन से इंडेक्सेस ओवरलैप कर रहे हैं। मेन चैलेंज तो वही है ना। यहाँ पर देख रहे हो ये वाला इंडेक्स ओवरलैप कर रहा है और ये वाला ओवरलैप कर रहा है, तो वो कैसे निकलेगा? आपको ऑफसेट की जानकारी होनी चाहिए ना कि कितना आपने शिफ्ट करा है, कितना आपने खिसकाया है, है ना, उसी से तो पता चलेगा। इसीलिए मैं पहले वो बता रहा हूँ, बाकी वो निकालना तो बहुत आसान है कि कौन कौन से इंडिसेस में वन है, दोनों में वन है, है ना। मेन है इंडिसेस निकालने ना पहले। तो चलो ये तो पता चल गया कि मेरा जो रो ऑफसेट होगा और कॉलम ऑफसेट होगा वो कैसे कैसे होगा। अगर मान लेते हैं एन की वैल्यू टी टू थी ना अभी हमारी, तो क्या क्या ऑफसेट हुआ था, minus one, zero and one. इसको अगर जनरलाइज करके देखें तो मेरा रो ऑफसेट कहाँ से कहाँ तक जाएगा, minus of n plus one से लेकर एन माइनस वन तक, है ना। Minus of n plus one क्या आ गया, मान लेते हैं एन की वैल्यू टू है तो minus of two plus one क्या हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है। और उसके बाद आगे बढ़ते चलो ज़ीरो वन, है ना। वन क्या, वन क्या है मेरा, देखो एन माइनस वन मेरा था ना, two, two minus one one आ गया, तो करेक्ट है। तो आपको ये तो पता चल गया कि भाई अगर आप ऑफसेट निकालोगे, मतलब अगर आपको खसकाना है, खिसकाना है एक अरे को, तो आप, आपका फॉर लूप कुछ ऐसे होना चाहिए, इंट रो ऑफसेट कहाँ से होगा, माइनस एन प्लस वन से लेकर Row offset less than N तक, ठीक है। फिर प्लस प्लस करेंगे यहाँ पर, है ना। सिमिलरली हर रो ऑफसेट के लिए मैंने क्या समझाया अभी, हर रो ऑफसेट के लिए तीन कॉलम ऑफसेट होगा, तो int column offset is equal to, ये भी माइनस एन प्लस वन से लेकर कॉलम ऑफसेट एन तक जाएगा, इसका भी प्लस प्लस होगा, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। चलो, मतलब हम ऑफसेट तो निकाल पा रहे हैं। अब हमें करना क्या है, बस हमारा मेन फंक्शन क्या था, अब काउंट कर लेंगे, काउंट ओवरलैप्स, ठीक है। हमारे दो दो मैट्रिक्स हैं ए और बी, और ये भेज देंगे कि भाई रो ऑफसेट क्या है और कॉलम ऑफसेट क्या है, ठीक है। बस ये फंक्शन हमारा काउंट निकाल के दे देगा इस ऑफसेट के हिसाब से, इस ऑफसेट के हिसाब से हम इंडिसेस निकाल लेंगे, है ना, और वहाँ पर काउंट कर लेंगे कितने ओवरलैपिंग वन है, ठीक है। अब आते हैं काउंट ओवरलैप्स में कि भाई काउंट ओवरलैप्स वाला जो लॉजिक है वो कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो चलो एक एग्जांपल लेके समझते हैं कि कैसे हम अपना इंडिसेस निकालेंगे, कौन-कौन से ओवरलैप हो रहे हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, अभी मान के चलते हैं कि ये है हमारा ओवरलैप का सिचुएशन, अभी ये है, ठीक है। अभी हमारा ओवरलैप ऐसा हो रखा है, तो आप ये सोचो कि इसमें क्या-क्या ऑफसेट क्या होगा, रो ऑफसेट क्या होगा और कॉलम ऑफसेट क्या होगा, ठीक है। रो ऑफसेट तो ज़ीरो दिख रहा है क्योंकि हमने रो ना ऊपर घसकाया ना नीचे घसकाया है, ठीक है। तो रो ऑफसेट मुझे दिख रहा है कि ज़ीरो है, और कॉलम ऑफसेट जो है वो मुझे दिख रहा है कितना कॉलम को हमने राइट घसकाया है, इसको माइनस वन, ठीक है। राइट, कॉलम को राइट साइड घसाने का मतलब माइनस वन, ठीक है। अब देखो, चलो ठीक है, अब हमें पता करना है कि कौन-कौन सा ओवरलैप हुआ है, है ना। तो ओवरलैप मेरा एक्चुअली में ये हुआ है ना, ये वाला, ठीक है। अब यहाँ पे इंडिसेस लिख देते हैं ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, उसी के हिसाब से इसका भी निकाल लेंगे, रेड वाले और वाइट वाले दोनों का इंडिसेस, ठीक है। तो रेड वाला मूव कर रहा है ना, ठीक है। तो देखो पहले तो मुझे तो बस ये निकालना है कि भाई कौन-कौन से ओवरलैप हो रहे हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं कि जो ए अरे है उसका मैं अभी ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पे खड़ा हूँ, ठीक है। तो बी का किससे ओवरलैप करेगा, अगर कर भी रहा है तो देखते हैं कि नहीं ओवरलैप कर भी रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ए का अभी ज़ीरो है ना, तो इसमें रो, रो जो है, ए का जो रो है वो ज़ीरो है, बट बी का क्या हो चुका है, रो ऑफसेट, अ, शिफ्ट हो चुका है। तो बी का क्या होगा, ज़ीरो मतलब ए का ज़ीरो था ना, तो ए का ज़ीरो प्लस रो ऑफसेट, ठीक है, क्योंकि इतना हमने रो को खिसकाया है। सिमिलरली कॉलम का भी ऑफसेट निकालना होगा। ए का कॉलम क्या है, ज़ीरो है, और जो हमारा कॉलम ऑफसेट है वो है माइनस वन, ठीक है, कॉलम ऑफसेट, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करके लिख देते हैं, क्या होगा, B of zero plus zero that is zero, zero minus one minus one हो जाएगा ना, तो ये तो गलत हो गया ना, माइनस वन इंडेक्स कैसे हो सकता है। तो चलो ए ज़ीरो ज़ीरो जो है ना वो कहीं ओवरलैप नहीं कर रहा है इसका मतलब, और सही बात भी है, आप देखो ए ज़ीरो ज़ीरो जो है वो कहीं ओवरलैप नहीं कर रहा है, करेक्ट है ना। चलो ठीक है, ये तो अच्छे समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, दूसरे को देखते हैं। ए का ज़ीरो कॉमा वन के साथ चेक करते हैं, है ना, ए का ज़ीरो कॉमा वन का चेक करते हैं, क्या ये ओवरलैप कर रहा है क्या बी से, देखते हैं। बी का क्या हो जाएगा, ए का रो यानी कि ज़ीरो प्लस बी का जो रो ऑफसेट है वो भी ज़ीरो ही है, चलो ठीक है। ए का कॉलम यानी कि वन और बी का कॉलम ऑफसेट यानी कि माइनस वन, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई, बी का ज़ीरो और ये भी हो गया ज़ीरो, और देखो बिल्कुल करेक्ट निकला है ये, ए का ज़ीरो कॉमा वन बी का ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से ओवरलैप है, देख रहे हो। इसका मतलब अगर आपका, आपको ए का इंडेक्सेस आई कॉमा जे है तो बी का इंडिसेस क्या होगा, आई प्लस रो ऑफसेट, और बी का जे क्या होगा, कॉलम वाला इंडिसेस क्या होगा, जे प्लस कॉलम ऑफसेट। ये फॉर्मूला तो समझ में आ गया क्यों काम कर रहा है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, एक और एग्जांपल आगे और देख लेते हैं, आगे चला के कि सही में ये काम कर रहा है कि नहीं। चलो ए का ज़ीरो वन जो है बी का ज़ीरो ज़ीरो से ओवरलैप कर रहा है, ये बिल्कुल करेक्ट निकल गया हमारा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ए का वन कॉमा ज़ीरो है ना, ए का वन कॉमा ज़ीरो है, क्या ये ओवरलैप कर रहा है, देख लेते हैं। बी का, ए का रो प्लस रो ऑफसेट यानी कि one plus zero that is zero हो जाएगा, और बी ए का column plus column offset minus one हो जाएगा। ये भी गलत हो गया, सही बात भी है, क्योंकि ए का जो ज़ीरो वन है, सॉरी ए का जो वन ज़ीरो है वो सही में ओवरलैप नहीं कर रहा है, देखो कहाँ ओवरलैप कर रहा है, तो बाहर है, यानी कि ये करेक्ट निकला हमारा। चलो ठीक है, ये ये ओवरलैप नहीं कर रहा है तो इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब आते हैं ए का क्या है, वन कॉमा वन है ना, ठीक है। बी का क्या होगा, वन प्लस रो ऑफसेट यानी कि वन हो गया, और वन प्लस कॉलम ऑफसेट यानी कि ज़ीरो हो गया, है ना, कॉलम ऑफसेट माइनस वन था, one plus row offset one plus column offset one zero. और सही बात है, देखो ए का वन वन जो है ना बी का वन ज़ीरो से ये कर रहा है, ये कर रहा है, ओवरलैप कर रहा है, देखो सही बात है ना। यानी कि हम इंडिसेस तो बहुत ईजिली निकाल सकते हैं यार। ए का ए पे इटरेट करेंगे आई और जे का, ठीक है, एक ए पे ए लूप लगा देंगे आई और जे का, ठीक है, और इसी तरह बी का निकाल लेंगे। अगर ए का आई जे है तो बी का क्या होगा, I plus row offset J plus column offset, है ना। और देख लेंगे कि भाई दोनों में अगर वन वन है तो हम हम काउंट प्लस प्लस कर देंगे, और वन वन नहीं है तो काउंट प्लस प्लस नहीं करेंगे, ठीक है। देख रहे हो ये क्वेश्चन जो है ना दो भागों में बटा हुआ था। सबसे पहला चीज़ तो आपको ये समझना था कॉलम ऑफसेट वाला चीज़ है ना, माइनस एन प्लस वन से एन एन माइनस वन तक जाएगा। दूसरा आपको ये समझना था कि क्यों रो प्लस ये आई, अगर ए का इंडेक्स आई और जे है तो बी का index I plus R offset और जे कॉलम वाला जे प्लस कॉलम ऑफसेट होगा। यही आपको समझना चाहिए, कई वीडियोस में नहीं बताते हैं कि क्यों काम कर रहा है ये, है ना। बस वो डायरेक्ट बोल देते हैं कि आई प्लस रो ऑफसेट कर दो और जे प्लस कॉलम ऑफसेट कर दो, ठीक है। बट आपको ये भी तो दिखाना चाहिए ना कि हाँ यही है जो ओवरलैप कर रहे हैं। एग्जाम्पल से बता दोगे तो बस इनफ है, उसी से समझ में आता है लोगों को। तो ये एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिखाया ना, आपको खुद समझ में आ गया होगा कि कौन ओवरलैप कर रहा है कौन नहीं ओवरलैप कर रहा है, ठीक है। अगर index out of the bound चला जा रहा है मतलब ओवरलैप नहीं कर रहा है, अगर इंडेक्स करेक्ट आ गया मतलब ओवरलैप कर रहा है, है ना। तो अभी जब कोड लिखेंगे ना तो बिल्कुल वैसी स्टोरी सिखाएंगे, बताएंगे, जैसे ये वाले ऑफसेट वाली स्टोरी बताएंगे और वैसे ही कोड लिखेंगे। ये वाला तो आपको समझ में आ गया होगा कि हर एक रो ऑफसेट के लिए तीन पॉसिबल है, कॉलम को तीनों कॉलम को घसकाएंगे, है ना, है ना, कॉलम को घसकाएंगे ऐसे करके, ठीक है। तो इसी तरह चलते हैं हाँ अपने coding पे, ठीक है। और ये वाला मैं फिर से आपको दिखा दूं, है ना, ये देख रहे हो, हाँ ये रो ऑफसेट ज़ीरो है, इसको इधर और इधर खसका दिया, है ना, कॉलम को इधर और इधर खसका दिया। ये रो ऑफसेट वन था, कॉलम को इधर और इधर खसका दिया, ठीक है। ये रो ऑफसेट माइनस वन था, कॉलम को इधर और इधर खसका दिया, यानी कि हमारे सारे पॉसिबल कॉन्फ़िगरेशन हम निकाल लेंगे, ठीक है। अब अगर आप चाहो तो मैं, ठीक है चलो यहाँ डायग्राम भी बना ही देता हूँ, ठीक है। पहला ऐसा और ये भी ऐसा, मतलब ज़ीरो ओवरलैप है, ठीक है, दोनों एक जगह, ठीक है। दूसरा क्या था भाई कि वाइट तो फिक्स रहेगा हर बार, रेड वाला ऊपर आ गया, ठीक है। तीसरा क्या होगा, रेड वाला नीचे आ गया, है ना। चौथा क्या होगा, रेड वाला इधर खसक गया। पांचवा क्या होगा, रेड वाला, सॉरी रेड वाला इधर खसक गया, ठीक है। तो देख रहे हो ये जो इसके लिए ये दोनों है ना, मतलब जब, जब ऑफसेट, जब रो ऑफसेट ज़ीरो है तो कॉलम ऑफसेट एक राइट साइड खसकाया एक लेफ्ट साइड खसकाया। इसी तरह इसके लिए भी दो होगा, है ना। वो दो क्या होगा यहाँ दिखा देते हैं, मतलब वाइट तो अपना मस्त यहाँ पर है, ठीक है। रेड कहाँ कहाँ मूव कर सकता है, इधर, और दूसरा क्या होगा कि वाइट तो अपना यहाँ पर है और रेड इधर, है ना। सिमिलरली इसका भी दो होगा, ठीक है। तो हमने, हम क्या कर रहे हैं, सारे कॉन्फ़िगरेशन ट्राई कर ले रहे हैं। मतलब रो ऑफसेट ज़ीरो रखा, फिर सारे कॉलम ऑफसेट को ट्राई कर लिया। रो ऑफसेट वन रखा, सारे कॉलम ऑफसेट को ट्राई कर लिया। रो ऑफसेट माइनस वन रखा, सारे कॉलम ऑफसेट को ट्राई कर लिया। वही हमने यहाँ फॉर लूप लिखा था। रो ऑफसेट सारे ट्राई कर लेंगे, हर एक रो ऑफसेट के लिए सारे कॉलम ऑफसेट ट्राई करेंगे, ठीक है। और काउंट ओवरलैप कर लेंगे। और काउंट ओवरलैप करने के लिए आपको बता दिया है कि आप आराम से इंडिसेस निकाल सकते हो, I plus I of row offset, J plus column offset, ठीक है। तो कोड करते हैं बिल्कुल इसी तरह, दोबारा स्टोरी भी सुनाएंगे कोड करते करते और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यार सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन को बहुत गंदी तरीके से इन्होंने लिखा है, ठीक है। जो मैंने समझाया उस पर ध्यान देना, ठीक है। बट हाँ, क्वेश्चन वही है कि आपको लार्जेस्ट पॉसिबल ओवरलैप निकालना है, ठीक है, जिसमें maximum number of overlapping ones हो, ठीक है। तो यही मैंने एग्जांपल आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इसका देखो ये कॉन्फ़िगरेशन बेस्ट है जिसमें तीन ओवरलैपिंग वन है, तो इससे इसीलिए इसका आउटपुट वन था, थ्री था सॉरी, ठीक है। <clears throat> तो कोड तो बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे जैसे स्टोरी बताई थी, ठीक है। सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि भाई अच्छा इसका नाम बदल देते हैं यार, ए रख देते हैं और इसका बी रख देते हैं। इमेज वन थोड़ा सा दिक्कत होता है, ए डॉट साइज, ठीक है। क्वेश्चन में दे रखा है कि एन क्रॉस एन का मेरा मैट्रिक्स होगा, ठीक है। तो रो भी मेरा एन है तो रो भी मेरा एन होगा और कॉलम भी मेरा एन होगा। चलो ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा है। उसके बाद हाँ एक वेरिएबल रख लेते हैं जिसमें मैक्सिमम ओवरलैप स्टोर करते चलेंगे। अभी तक तो ज़ीरो है मैक्सिमम ओवरलैप, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या बताया था आपको कि एक फॉर लूप चलाएंगे, ठीक है, रो ऑफसेट का, है ना। रो ऑफसेट कहाँ से स्टार्ट होगा, माइनस एन प्लस वन से, sorry minus of N plus one से, और रो ऑफसेट जो होगा वो लेस देन एन तक जाएगा और रो ऑफसेट प्लस प्लस, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या बोला था कि हर रो ऑफसेट के लिए कॉलम ऑफसेट्स होंगे, है ना, मल्टीपल कॉलम ऑफसेट्स होंगे।
तो कॉलम ऑफसेट्स भी वैसे ही होगा, minus of N plus one से लेकर, sorry minus of N plus one से लेकर कॉलम ऑफसेट जो होगा लेस देन एन होगा और कॉलम ऑफसेट प्लस प्लस। यहाँ तक क्लियर है? हर बार हम ओवरलैप निकालेंगे, ठीक है, इंट काउंट ओवरलैप, ठीक है, और एक फंक्शन लिख लेते हैं जो काउंट करेगा हमारा, काउंट ओवरलैप्स, ठीक है। इसका वेरिएबल नाम चेंज करते हैं, काउंट लिख लेते हैं, काउंट ओवरलैप्स, ठीक है। यहाँ पर ए को भेजेंगे, बी को भेजेंगे, रो ऑफ भेजेंगे और कॉलम ऑफ भेजेंगे, ठीक है। और हर बार मैक्स ओवरलैप को अपडेट करते चलेंगे, जो भी हमारा बेस्ट आया, मैक्स ओवरलैप और काउंट जो भी है, ठीक है, और रिटर्न कर देंगे मैक्स ओवरलैप, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर है। अब जो लास्ट क्वेश्चन आता है वो होता है हमारा काउंट ओवरलैप्स, वही तो था मेन जहाँ पर हम इंडिसेस निकालते थे, इंट काउंट ओवरलैप्स, ठीक है। यहाँ पर हम क्या क्या भेज रहे हैं, वेक्टर भेज रहे हैं, है ना, और <clears throat> इंट रो ऑफ भेज रहे हैं, इंट कॉल ऑफ भेज रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद वही चीज़ करना है आपको कि int n is equal to A dot size, ठीक है, int count is equal to zero. उसके बाद वही मैंने क्या बोला, ए पे इटरेट करेंगे, int I is equal to zero, I less than N, I plus plus, for int J is equal to zero, J less than N, J plus plus, ठीक है। Find indices of B from A का इंडिसेस, है ना, that is I comma J से निकालेंगे। तो याद है मैंने क्या बोला था कि अगर ए का आई कॉमा जे है तो हमें बी का क्या देखना होगा, I plus row offset and J plus col offset, यही तो है। लेकिन हाँ निकाल लेते हैं, ठीक है, इंट बी का आई निकाल लेते हैं, ऐसे वेरिएबल लिख लेते हैं, I plus row offset, int B का जे निकाल लेते हैं, जे प्लस कॉलम ऑफसेट, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर है। इसके बाद याद करो मैंने क्या बोला था, ओवरलैप तभी होगा जब वो वैलिड इंडेक्स आएगा। याद करो कभी-कभी मेरा इंडेक्सेस क्या आ जा रहा था, जीरो माइनस वन ये सब आ जा रहा था, मतलब आउट ऑफ बाउंड चला जा रहा था, तो वो तो ओवरलैप नहीं करेगा ना। तो वो चेक कर लो, बी अंडरस्कोर आई कहीं लेस देन ज़ीरो ना हो जाए, या फिर बी अंडरस्कोर जे कहीं ग्रेटर देन इक्वल टू ना एन ना हो जाए, ठीक है। सॉरी बी दोनों बी आई का हो गया। सिमिलरली बी अंडरस्कोर जे कहीं लेस देन ज़ीरो ना हो जाए, सिमिलरली बी अंडरस्कोर जे कहीं greater than equal to N ना हो जाए। तो इस केस में हम स्किप कर देंगे, कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है।
और अगर ऐसा नहीं होता है तो वही अपना चुपचाप चेक कर लो, if A I comma J is equal to is equal to one and and B I comma sorry B B underscore I B underscore J, B का बी आई जे पे वो भी वन है, तो भाई काउंट बढ़ा देना है, ठीक है। और लास्ट में हम अपने काउंट को भेज देंगे और ये हमारा ओवरलैपिंग जितने काउंट्स है वो निकाल देगा, और हर बार हम मैक्सिमम निकालते चले जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने ये क्या लिखा है, max overlap is equal to max of max overlap and count, ठीक है। रन करके देखते हैं। आई होप सारे एग्जाम्पल पास हो जाने चाहिए, पास हो गए, इसको सबमिट करके देखते हैं। चलो finally we have solve this question. थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन था but yes we have solve it. आपको कोई भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में रेज करो, I try to help you out. Okay, see you guys in next video, thank you.